Hello dear students, स्वागता है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर Dear students, आज की वीडियो class 12 ना होकर के class 11 के लिए रहने वाली है और इस वीडियो में English compulsory का person patr है तो आप इस person patr को देखे, उमीद है इस person patr से भहुषारी person patr आपकी वार्षी परिक्षा और अद्वार्षी परिक्षा में आपको देखने को मिल जाएंगे सबसे पहले reading section है जिसमें कुछ questions दे रखे हैं पेसेज देख करके आप screenshot ले सकते हो इसका writing section के अंदर देखिए writing section भी है जो कि आप निचे आने की देख रहे हो आपको उसके बाद जो देखिए students आपके सामने वो है option में कि you faced fallet आपने bad का सामना किया during rainy season rainy season के दोरां आपको इस incident को यानि कि अपने सब्दों के अंदर लिखना है उसके बाद देखिए describe the process of opening a bank account कि bank account खोलने का यानि कि जो तरीका है उसका ओर्णन करना है आपको writing section में है और उसके बाद option में है how to prepare tea आपने चाहिक कैसे बनाई इसके लिए भी आपको लिखना है उसके बाद grammar section आगया आप देख सकते हो अलग-अलग section अलग-अलग topic के अलग-अलग question या आपको क्या करना है ये lines का आपको use करते वे आपको क्या गरना एक report लिखनी है टेक्स्ट बुक से देखिए सबसे पहले पैसेज दे रखा है पैसेज के निचे question है option में दूसरा पैसेज है और इसमें भी देखिए क्योशन दे रखा है जो कि आपको पेसे से करना है पांस से दस वर्ट्स वाले परसन देखिए आप देख सकते हो परसन पोईम से भी दे रखा है इसमें और पोईम से जो दे रखा है इसके निचे जो क्योशन दे रखा है वो क्योशन भी है poem के नीचे अब देखिए photograph से question दे रखा है objective type person की poet's mother on the beach who accompanied the poet's mother on the beach, कौन साथ गया poet की mother की साथ बीच पे उसके बाद choice person देखिए answer any one of the following questions, कोई एक person का जवाब देना है, उसके बाद देखिए, last two person आप देख सकते हूँ, कोई तीन person के जवाब आपको लिखने है, तो यह रहा आपका English का person पत्तर